साथियों, आम तोर पर अन्ने जगहों पर जब डेमोकरसी की चर्चा होती है, तो ज़्यादा तर चुनाव, चुनाव की प्रक्रिया, इलेक्टेड मेंबर्स, उनके गठन की रचना, शासन, प्रसासन, लोग कंत्र की परिभाषा इनी चीजों के आस्पास रहती है। इस प्रकार की ववस्ता पर अधिक बल देने को ही जादार तर सानों पर उसी को डेमोकरसी कहते हैं। लेकिन भारत में लोग कंत्र एक संसकार है। भारत के लिए लोक तंत्र जीवन मुल्य है, जीवन पद्दती है, राष्ट जीवन की आत्मा है। भारत का लोक तंत्र सद्यों के अनुभव से विक्षिद हुई व्यवस्ता है। भारत के लिए लोक तंत्र में जीवन मंत्र भी है, जीवन तत्व भी है, और साथ ही व्यवस्ता का तंत्र भी है, तत्व भी है, तंत्र भी है। समय समय पर इसमें व्यवस्ताएं बदलती रही, प्रक्रियाएं बदलती रही, लेकिन आत्मा लोक तंत्र ही रही। और विड़मना देखिए, आज भारत का लोक तंत्र हमें पस्चिमी देशों से मर समझाये जाता है। जब हम विश्वास के साथ अपने लोक तंत्र की तिहास का गवरवगान करेंगे, तो वो दिन दूर नहीं, जब दुनिया भी कहेगी, जब दुनिया भी कहेगी, इंडिया इस मदर अब डेमोकरिसी, इंडिया इस मदर अब डेमोकरिसी, इंडिया इस मदर अब डेमोकरिसी,